हेलो फ्रेंड्स, तो आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे सम संख्या के बारे में। तो चलिए वीडियो को बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले सम संख्या किसे कहते हैं? सम संख्या वे संख्या जो दो से पूर्णतः विभाजित हो जाती है सम संख्या कहलाती है। जैसे दो, चार, छह, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, इसी तरह से दो दो का डिफरेंस में आगे बढ़ते जाएंगे, वो सभी सम संख्या होंगे। अगला पॉइंट है, जिस संख्या के अंत में दो, चार, छह, आठ और शून्य लगा रहेगा वह एक सम संख्या होगा। उदाहरण के लिए जैसे दो अंकों की सम संख्या लेते हैं, जैसे चवालीस, चवालीस के अंत में चार है तो ये एक सम संख्या होगा। अब हम तीन अंकों की संख्या लेते हैं दो सौ बयालीस, दो सौ बयालीस के अंत में दो है तो यह एक सम संख्या होगा। फिर से हम लेते हैं पाँच सौ अड़तालीस, पाँच सौ अड़तालीस के अंत में आठ है, यह एक सम संख्या है, क्योंकि हमने पहले ही कहा था जिस संख्या के अंत में दो, चार, छह, आठ और शून्य लगा रहेगा वह एक सम संख्या होगा। आगे बढ़ते हैं, दो सम संख्याओं का योग सदैव सम संख्या ही होगा। जैसे हम यहाँ एक सम संख्या लेते हैं जैसे चार, और इसको हम दूसरा सम संख्या से दूसरा सम संख्या को जोड़ेंगे तो इसका उत्तर सम संख्या में ही आएगा, प्लस दस, तो इसका उत्तर सम संख्या में आएगा। जैसे और एक सम संख्या लेते हैं जैसे बारह प्लस सोलह, इसको जब भी हम जोड़ेंगे तो यह एक सम संख्या में आएगा। अगला है, दो विषम संख्याओं का योगफल सदैव सम संख्या होता है। हमने यहाँ जाना दो सम संख्याओं का योगफल सदैव सम संख्या होता है। इसके अलावा दो विषम संख्याओं का योगफल भी सदैव सम संख्या में आएगा। जैसे विषम संख्या के अंतर्गत आते हैं एक, तीन, पाँच, सात, नौ, ग्यारह, तेरह, पंद्रह, इस तरह से दो का डिफरेंस में आगे बढ़ता जाता है। तो विषम संख्या को जब भी हम लोग जोड़ेंगे दो विषम संख्याओं को तो उसका उत्तर सम संख्या में आएगा। जैसे हम यहाँ लेते हैं तीन, तीन प्लस और एक विषम संख्या लेते हैं नौ, तो इसका उत्तर हमेशा सम संख्या में आएगा। दूसरा लेते हैं जैसे यहाँ ग्यारह है प्लस और एक कोई सम संख्या विषम संख्या लेते हैं पाँच, तो इसका उत्तर सम संख्या में ही आएगा। ओके।